Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग। SEC ने साफ लफ्जों में Kraken, जो यूएस की one of the most regulated और सबसे बड़ी एक्सचेंज है, कॉइनबेस, Kraken के आपने नाम सुना होगा, Kraken को बोला कि अपनी जो Crypto Staking सर्विसेज है जो तुम अपने यूजर को दे रहे हो ना, इसे बंद कर दो और 30 मिलियन यूएस डॉलर का जो फाइन है उसे जमा कर दो। जानते हो ये क्या है? ये एक्चुअल में एक वॉर है जो SEC ने सारी ऐसी एक्सचेंजेस और ऐसे इंस्टीट्यूशंस, you know, जो सीफाई है उसके अगेंस्ट छेड़ दिया है, जहां पे SEC का कहना है कि अगर कोई Crypto Staking सर्विसेज दे रहा है तो वो उसे तभी दे पाएगा अगर वो SEC के यार्ड स्टिक्स पे खरा उतरेगा। You know, चाहे वो SEC के पास रजिस्टर करेगा, SEC के पास पूरा डिक्लेरेशन देगा, डिस्क्लोजर्स देगा कि कैसे वो इस सर्विस को रन कर रहा है। क्लियर हो गया है कि अब यूएस के अंदर अगर किसी भी प्लेटफॉर्म को अगर staking सर्विसेज देनी है तो उसे पूरे के पूरे डिस्क्लोजर्स देने पड़ेंगे और पूरा का पूरा उसे रजिस्टर करना पड़ेगा और कोई भी चीज़ वो बिना ट्रांसपेरेंसी के रन नहीं कर सकता। ये बहुत बड़ी न्यूज़ है। अ, क्यों ये इतनी बड़ी न्यूज़ है? क्योंकि Kraken was one of the biggest validators for Ethereum, right? जो proof of stake है उस पे हमें पता है कि वैलिडेटर्स होते हैं, तो उसमें आपका कॉइनबेस है, बाइनेंस है, Kraken है, लाइडो है, राइट? तो अगर हम देखें तो जो रेगुलेटेड एंटिटीज है, जो सीफाई है, उसमें Coinbase, Kraken, Binance US, you know, और तो ये जो कंपनीज हैं, ये जो कंपनीज हैं, ये सारी की सारी सीफाई थी जो कि सबसे बड़े वैलिडेटर्स थे यूएस के अंदर, राइट? तो इसका इस पे क्या इम्पैक्ट होगा, staking क्या होती है, staking रिवॉर्ड क्या होता है, ये सब कुछ अगर आप जानना चाहते हो स्क्रैच से तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। फिर से हमेशा की तरह कहता हूँ कि मेरे वीडियोस में आपको एजुकेशन ज़्यादा मिलेगा, मसाला कम, प्राइस टारगेट कम, ट्रेडिंग के टिप्स कम। तो अगर आपको अभी ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि कुछ प्राइस टारगेट और ये सब मिलेगा, आप अभी इस वीडियो को छोड़ के जा सकते हो। लेकिन अगर आपको एजुकेशन चाहिए, डेप्थ में आपको you know impact समझना है कि इसका ओवरऑल इंडस्ट्री पे क्या इम्पैक्ट होगा, तो आपको वीडियो आप एंड तक देख सकते हो, राइट? सो हम थोड़ा सा समझते हैं यार ये staking होती क्या है। वैसे तो मैं जानता हूँ कि अब आप क्रिप्टो में सब कुछ जानते हो, आपने पुराने वीडियोस भी देखे हैं, फिर भी एक थोड़ा सा मैं एक एनालॉजी के साथ समझा देता हूँ, राइट? अ, हमने एक चीज़ देखी कि ब्लॉकचेन के अंदर कंसेंसस मैकेनिज्म होता है। कंसेंसस मैकेनिज्म का ही मतलब ये होता है कि भाई ब्लॉकचेन रन कैसे करेगी, इसके रूल्स कैसे डिफाइन करेंगे, इसके रूल्स मैनेज कौन करेगा, कैसे इंश्योर करेंगे कि इसमें you know जो रूल्स हैं वो प्रॉपरली फॉलो हो रहे हैं, राइट? तो जैसे आपका कंसेंसस मैकेनिज्म जो है bitcoin के ऊपर वो proof of work होता है। सिमिलरली जो proof of stake वाली जो ब्लॉकचेन्स हैं, जो लेयर वंस हैं, राइट, तो वहाँ पे proof of stake एक अलग तरीके से एक मैकेनिज्म है, कंसेंसस मैकेनिज्म है, राइट? तो proof of work consensus mechanism पे क्या होता है कि भाई वहाँ पे जो माइनर है, राइट, माइनर का काम होता है ब्लॉक को ब्लॉकचेन के अंदर लगाना, राइट। जैसे लेजर है, लेजर एक किताब है, लेजर की किताब में पन्नों को जोड़ने का काम किसका है? मतलब अगर एक पन्ना मुझे ऐड करना है एक लेजर बुक के अंदर, वो काम माइनर का है, राइट। तो माइनर का काम है proof of work blockchain पे ब्लॉक को ब्लॉकचेन पे लगाना, राइट। अब क्योंकि ब्लॉक को ब्लॉकचेन पे लगाना कोई फ्री में तो कोई करेगा नहीं, क्यों एफर्ट करेगा यार? क्योंकि उस ब्लॉक को ब्लॉकचेन में लगाने पे रिवॉर्ड मिलता है, राइट। वो रिवॉर्ड क्या होता है? वो रिवॉर्ड बदले में bitcoin होता है और साथ में जो ट्रांजैक्शन फीस होती है वो उसे रिवॉर्ड के रूप में मिलती है, राइट। अब ये क्योंकि इतना लुक्रेटिव है तो बहुत सारे लोग ये काम करना चाहते हैं। जब बहुत सारे लोग काम करना चाहते हैं तो डिसाइड कैसे होगा कि कौन कि ब्लॉकचेन में ब्लॉक किसने लगाया? क्योंकि कोई भी सेंट्रल एंटिटी तो है नहीं, तो ऑटोमेटिकली जो रूल्स हैं वो इस तरीके से डिफाइन होने चाहिए कि कि सबको क्लियर हो कि ब्लॉकचेन पे ब्लॉक किसने माइन किया, राइट। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो कंसेंसस मैकेनिज्म है इसमें क्या होता है कि जब माइनर्स का इंटरेस्ट बढ़ता है ब्लॉक को माइन करने का, बहुत सारा कंपटीशन बढ़ता है, राइट। तो ब्लॉक को माइन करने के लिए हैश पावर की जरूरत होती है, राइट। तो जिसके पास सबसे ज़्यादा हैश रेट होगा, राइट, हैश रेट होगा, वो उसके उतने ज़्यादा चांसेस हो जाएंगे ब्लॉक को माइन करने के। हैश रेट जनरेट करने के लिए उसे हार्डवेयर की ज़रूरत होती है। हार्डवेयर जो एक you know एक स्पेसिफिक जो bitcoin की माइनिंग के लिए जो हार्डवेयर चाहिए होता है वो हार्डवेयर वो एक्यूमुलेट करता है। हार्डवेयर को रन करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होती है। इलेक्ट्रिसिटी को को वो इकट्ठा करता है, फिर वो हार्डवेयर को इकट्ठा करता है, फिर हैश रेट को जनरेट करता है, फिर वो you know उस पजल को सॉल्व करने की कोशिश करता है और तब जाके you know कौन bitcoin के ब्लॉक को माइन करेगा, ये एक प्रोबेबिलिटी है जो कोई भी प्री डिसाइडेड नहीं होती, ये कोई भी माइन कर सकता है। हाँ, जिसकी ज़्यादा हैश रेट होती है उसके चांसेस थोड़े से ज़्यादा हो जाते हैं, राइट। और एक बारी जब ब्लॉक ब्लॉकचेन पे लग जाता है proof of work पे, तो उसके अंदर जो ट्रांजैक्शंस जब एम्बेड हो जाती हैं, जब लिख दी जाती हैं, तो उसके बाद वो अमर हो जाती हैं, फिर कोई आप डबल स्पेंडिंग नहीं कर सकते, right. Once the transactions are embedded inside the block of the blockchain, फिर आप उसको डबल स्पेंड नहीं कर सकते। तो ये सारा काम वहाँ पे माइनर का proof of work पे। अब क्योंकि वहाँ पे हैश रेट की ज़रूरत होती है, हार्डवेयर की ज़रूरत होती है, हार्डवेयर को चलाने के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होती है, तो वहाँ एनर्जी कंजम्पशन होता है। proof of stake के अंदर क्या होता है, यहाँ पे जो माइनर है उसका नाम वैलिडेटर हो जाता है, एक तरीके से आप ये समझिए। वैलिडेटर का काम ये है कि वैलिडेट करना ब्लॉक को कि भाई ब्लॉक सही से वैलिडेट हुआ है कि नहीं, इसके अंदर जो ट्रांजैक्शंस हैं, इसने जो रूल्स हैं उस ब्लॉकचेन के, उस कंसेंसस मैकेनिज्म के, वो फॉलो किए हैं कि नहीं किए हैं, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पे एनर्जी कंजम्पशन का तो कोई सिनेरियो नहीं है। तो यहाँ पे वैलिडेटर बनने के लिए आपको स्टेक पे लगाने पड़ते हैं। तो कहते हैं ना तेरा स्टेक क्या है, तो इसको स्किन इन द गेम कहते हैं, राइट। तो स्किन इन द गेम के लिए उसको अगर वैलिडेटर बनना है किसी को, तो उसको वहाँ पे अपना जो पैसा है लगाना पड़ता है। पैसा ये नहीं कि फियाट मनी, उस तो उस एक ब्लॉकचेन का जो नेटिव टोकन है, जैसे ethereum के केस में ईथर है, उसको स्टेक करना पड़ता है। और वो जैसे कि ethereum के केस में you know बत्तीस ethereum आपको स्टेक करने पड़ते हैं अगर आपको वैलिडेटर बनना है। तो जितना ज़्यादा आप स्टेक करोगे उतने ज़्यादा आपके चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं ब्लॉक को वैलिडेट करने के लिए। क्यों वैलिडेट करने से क्या मिलेगा भाई? वैलिडेट करने से सिंपल सी बात है, आपको रिवॉर्ड मिलेगा। जैसे bitcoin पे आपको ethereum bitcoin मिलते थे और इधर आपको ethereum मिलेंगे। स्टेक करने पे का फ़ायदा क्या होता है? स्टेक करने का फ़ायदा होता है कि भैया अगर तुम कुछ गड़बड़ करोगे, अगर ब्लॉक को वैलिडेट सही से नहीं करोगे, अगर if you will play you know as a bad actor, अगर आपकी नीयत गलत है, अगर आपका काम गलत है, तो आपका जो स्टेक आपने पैसा किया हुआ है वो प्रोटोकॉल खा जाएगा, आपको वापस नहीं मिलेंगे। तो क्योंकि आपकी स्किन इन द गेम है तो आप गलत काम नहीं करते हो। क्लियर हो गया? ठीक है। ऐसे ही आपको bitcoin के नेटवर्क पे अगर आपको ब्लॉक को माइन करना है तो आपको हार्डवेयर लगाना पड़ता है, एनर्जी को इकट्ठा करना पड़ता है, और आप इसलिए you don't play around with this system, because अगर आप करोगे तो आप हैश रेट जो इतना आपने जनरेट किया है, राइट, वो किस काम का, आपका हार्डवेयर जो आपने इकट्ठा किया है वो किस काम का, क्योंकि आपको वहाँ से अगर आप if you will play around with the system, if you will play as a bad actor, तो आपको जो प्रोटोकॉल है वो वो you know जो आपकी जो माइनिंग करने की क्षमता है उसे ख़त्म कर देता है। You you don't you do you you are not able to mine that because आपके आपने उस सिस्टम के साथ you played around with the system, right. Clear हो गया? तो ये बहुत ज़रूरी है कि दोनों अ, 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 चाहे वो proof of work हो चाहे proof of stake हो, जब तक आपकी स्किन इन द गेम नहीं है, जब तक आपका रोकड़ा नहीं लगा है सिस्टम में, राइट, तब तक आप you know उस सिस्टम के भागीदार, उस सिस्टम के पार्टिस में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। और ये ज़रूरी भी है क्योंकि आप सोचो अगर ईमेल पे पैसे नहीं लगते, आज ईमेल फ्री है ना, तो ईमेल पे स्पैम भी चलता है। अगर ये दोनों ब्लॉकचेन्स पे अगर ये सिस्टम ना हो, proof of work और proof of stake और स्किन इन द गेम का कॉन्सेप्ट ना हो, राइट, तो क्या होगा? स्पैम होना शुरू हो जाएगा। पता कैसे लगेगा कि किसने ब्लॉक माइन किया है, क्या क्या किया है, क्या नहीं, राइट। तो ये स्किन इन द गेम होना बहुत ज़रूरी है, राइट। और ये जो staking, चाहे वो proof of stake है चाहे proof of work है, ये दोनों चीज़ों का एक ही ऑब्जेक्टिव है कि ब्लॉकचेन को और सिक्योर करना, राइट। क्लियर हो गया। अब इसमें होता है क्या है, जैसे proof of stake में बत्तीस ethereum सबके पास नहीं होते हैं। अब कोई स्टेक कोई वैलिडेट करना चाहता है, कोई रिटेल में है, उसके पास एक ईथर है, बट फिर भी वो चाहता है कि मैं वैलिडेट वैलिडेटर बनूं, तो वो क्या करता है, बहुत सारी ऐसी कंपनीज थी और खासकर एक्सचेंजेस जैसे Kraken, कॉइनबेस, इन्होंने बोला ठीक है तुम हमें अपना क्रिप्टो दे दो, हम क्योंकि हमारे सबका इकट्ठा करके हम जो है वो वहाँ पे स्टेक करके वैलिडेटर बन जाएंगे सबसे बड़े, और जब वो जो भी हमें रिवॉर्ड मिलेगा हम वो रिवॉर्ड तुम में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। क्लियर हो गया? तुम्हारे भाई इक्वली इन द सेंस कि जिसका जितना ethereum होगा उस हिसाब से उसको रिवॉर्ड मिल जाएगा।
अब इसमें हुआ क्या कि जो ये बड़ी-बड़ी एक्सचेंजेस थी, इन्होंने क्या करा कि काफ़ी सारे लोगों का ethereum इकट्ठा किया और इन्होंने कुछ लुभावने वादे किए, जैसे 20%, 21% का return, you know high return दिया। जैसे SEC का कहना है कि Kraken 21% तक का रिटर्न दे। अब ये 21% वो कैसे दे रहे हैं? क्या ethereum के प्रोटोकॉल से 21% आ रहा है? नहीं। तो स्टेक तो ये किस तरीके से 21% दे रहे हैं? वो क्या उनके डिस्क्लोजर्स हैं? कितना उनका ethereum पे, ethereum को वो यूज़ कैसे कर रहे हैं? कितना ethereum उन्होंने स्टेक कर रखा है और क्रिप्टो पे उन्होंने कितना स्टेक कर रखा है? अ, कहीं वो जो लोगों का ethereum लेके ट्रेडिंग तो नहीं कर रहे, कहीं वो लोगों का ethereum लेके लेंडिंग तो नहीं कर रहे, कहीं वो लोगों के ethereum को यूज़ कैसे कर रहे हैं, या यहाँ और जो एक्सचेंज एल वन्स हैं उनके टोकन्स को यूज़ कैसे कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, राइट। ये क्लैरिटी होना बहुत ज़रूरी है। SEC को इस पर डाउट हुआ, SEC ने बोला क्लियर ये केस एक, एक तरीके की securities हो गई, क्योंकि आप लोगों से पैसा ले रहे हो, फिर उस पैसे पे वादा कर रहे हो कि भैया तुम्हें इतना परसेंट रिटर्न होगा। ये क्लियर केस ऑफ सिक्योरिटी है। अब लोग क्योंकि आपको पैसा देख के आप पे डिपेंडेंट है और आशा कर रहे हैं कि आप उन्हें रिटर्न दोगे, तो ये क्लियर एक फाइनेंशियल कॉन्ट्रैक्ट हो गया। ऐसा ethereum के केस में या प्रोटोकॉल्स पे अगर इंडिविजुअली ने खुद किसी ने अगर स्टेक करना हो तो ऐसे उसको रिटर्न की अपेक्षा नहीं होगी, you know, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि स्टेक करने के बाद उसे फिक्स्ड रिटर्न मिले। कभी ब्लॉक वैलिडेट होगा तो मिलेगा, नहीं हुआ तो नहीं मिलेगा, राइट। तो क्लियर केस है कि यहाँ पे एक फिक्स्ड रिटर्न की बात की जा रही है और कोई डिस्क्लोजर नहीं है कि ethereum जो लोगों से इकट्ठा किया गया, जो क्रिप्टो इकट्ठा किया गया, उसको कैसे वो यूज़ कर रहे हैं, कि ट्रेडिंग के लिए कर रहे हैं या लेंडिंग कर रहे हैं, किस तरीके से उसको यूज़ कर रहे हैं। इन अ सेंस अगर देखा जाए तो SEC की ये जो पहल है, ये कोई बुरी पहल नहीं है, क्योंकि SEC ये चाहता है कि जो इन ये जो सिस्टम्स हैं उसने कोई proof of stake को गलत नहीं बोला है। फिर मैं आपको यह रिकॉल कराना चाह रहा हूँ, उसने कोई ethereum को गलत नहीं बोला, कोई ये ethereum पे बैन नहीं है, कोई ये proof of stake पे बैन नहीं है, राइट। ये बैन किस चीज़ पे है, किस चीज़ के वो अगेंस्ट है? वो अगेंस्ट है कि जब आपको प्रोटोकॉल आपको कोई गारंटी नहीं दे रहा, ethereum आपको कोई 21% की गारंटी नहीं दे रहा, या और क्रिप्टो ब्लॉकचेन्स आपको गारंटी नहीं दे रहे, आप कैसे गारंटी दे रहे हो और आप कैसे एडवर्टाइज कर रहे हो 20% 21% का जो आप ये एडवर्टाइजमेंट कर रहे हो। इसको लेके उसने चिंता जताई है SEC ने, और इसको लेके उन्होंने बोला कि आपको क्लियर डॉक्यूमेंट्स के अंदर डिस्क्लोजर्स रिटर्न के अंदर पूरा ब्यौरा देना चाहिए SEC के पास। अब उसने ब्यौरा मांगा, Kraken ने बोला हमें काम ही नहीं करना। कॉइनबेस बोल रहा है कि हम क्लियर हैं, हम क्लीन हैं, हमने कोई फिक्स्ड रिटर्न की कभी बात नहीं करी, हमसे अगर वो मांगेंगे डिस्क्लोजर हम दे देंगे, और हमने कभी भी किसी चीज़ की कमिटमेंट नहीं करी, ना हायर रेट की कमिटमेंट करी। तो जिस तरीके से ये वर्ड्स यूज होते हैं ना, APY, staking, lending, borrowing, DeFi के अंदर जितनी भी चीज़ें यूज होती हैं और रिटर्न्स की बातें जब आती हैं, यील्ड, तो ये सारी चीज़ें SEC ने बोला है कि इसका डिस्क्लोजर चाहिए।
SEC को पता होना चाहिए, रिटर्न में दो आप और पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ काम करो। नहीं कर सकते बंद कर दो और फाइन अलग दो। तो ये चीज़ है। तो ये समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि it's an attack on CeFi who are giving us staking services, right? It is not an attack on proof of stake. It is not an attack on Ethereum. अब इससे होगा क्या? नुकसान, फायदे, यूएस के सिटीजन्स को नुकसान है। यूएस के सिटीजन्स जिनको बैंक के अंदर पैसा रख के आधा परसेंट मिल रहा था, वो staking सर्विसेज पे ज़्यादा लोग आ रहे थे या पंद्रह पंद्रह बीस बीस परसेंट का रिटर्न मिल रहा था, उनको अब हायर रिटर्न नहीं मिलेंगे, राइट? सिंपल सी बात है। और यूएस के सिटीजन्स को staking as a you know industry का एडवांटेज नहीं मिलेगा और जो बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं, जो बहुत सारे इकोसिस्टम है staking का और डीफाई जो सीफाई प्रोवाइड कर रहा है वो किल हो जाएगा। अब इससे होगा क्या, लोग जो हैं वो डीफाई पे चले जाएंगे। जैसे लाइडो प्रोटोकॉल है, राइट? वो लाइडो एक डीफाई एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है। अब लाइडो के ऊपर लोग जाना शुरू हो जाएंगे। काफ़ी सारे लोग staking से पैसा निकाल के bitcoin में डाल देंगे, बोलेंगे यार ठीक है, मतलब staking पे डाल रखा था, let's put it in bitcoin या यूएसडीटी में रख लेंगे, राइट? ऑल इन ऑल लोगों को अब SEC ने इसको करने के बाद लोग डीफाई को और सीखेंगे, you know DeFi को सीखेंगे। वो ये भी देखेंगे कि यार अच्छा कौन सी ऐसी चीज़ है जो you know कि अ, कौन सी ऐसी चीज़ है जहाँ पे you know जो स्टेबल है जिसको बैन नहीं किया जा सकता, तो bitcoin को, डीफाई को, ओवरऑल इन सा, इन सारी चीज़ों को ज़्यादा सीखेंगे लोग, राइट? तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और ऑल इन ऑल इसका जो आप ये समझिए कि जो एप्लीकेशंस you know अभी तो आज ये सीफाई के ऊपर है, कल को ये यही गाज जो है वो प्रोटोकॉल्स पे भी जा सकती है, राइट? कि प्रोटोकॉल्स किस तरीके, क्योंकि प्रोटोकॉल्स भी अल्टीमेटली बना तो इंसान ही रहा है। जो प्रोटोकॉल्स स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट गवर्नेंस पे नहीं है और अभी भी उनको कुछ फाउंडर्स मिलकर रन कर रहे हैं, you know, तो उनके ऊपर ये जा सकता है, ये फेज टू हो सकता है। बट ये क्लियर सिग्नल हो गया कि क्या आने वाला है in in the coming days, right? Because ultimately जो यूएस के अंदर होता है वो अल्टीमेटली हमने देखा कि और देश और और कंट्रीज के अंदर भी वही सेम चीज़ फॉलो होने लगती है, राइट? तो आज मैंने डिटेल में आपको बताया proof of work, proof of stake, staking, Gary Gensler का टेक क्या है, इश्यूज क्या है और गोइंग फॉरवर्ड इसके फ़ायदे नुकसान, राइट? यूएस को ऑल इन ऑल सिटीजन्स को कहीं ना कहीं नुकसान है, अ, नुकसान इन द सेंस कि they won't be able to take this services, but फ़ायदा ये है कि बहुत सारे ऐसी कंपनीज हैं या एक्सचेंजेस हैं, वहाँ तो खैर ये काफ़ी बड़ी एक्सचेंजेस है, लेकिन अ, कई कंपनीज ने हमने देखा सेल्सियस और इन सबने रग पुल किए लोगों को लुभावने। जेनेसिस का हमने एग्जांपल देखा, जेमिनाई का हमने एग्जांपल देखा, राइट? तो इस वजह से ये ये सारी चीज़ें हुई हैं। तो कंज्यूमर के लिए कहीं ना कहीं ये बेनिफिशियल है लॉन्ग रन में। बेनिफिशियल सिर्फ इस, इसलिए क्योंकि सीफाई के लुभावने जो वादे हैं, हमने देखा है कि कितना ही बड़ा सीफाई हो, जेनेसिस से बड़ा कुछ नहीं था, जेमिनाई से बड़ा कुछ नहीं था, Kraken क्या है यार, at the end of the day these are exchanges, राइट? तो ये SEC ने इंश्योर किया है कि वहाँ पे लोगों का कंज्यूमर प्रोटेक्शन के तहत किया है ये, लेकिन कोई प्रोटोकॉल के अगेंस्ट कुछ नहीं है, कोई ethereum पे बैन नहीं है, कोई proof of stake पे बैन नहीं है। लोग जिसको प्रूफ ऑफ जिसको staking में पार्ट लेना होगा वो अल्टीमेटली लाइडो के थ्रू कर लेगा। वैसे भी ethereum अभी जैसे Kraken को पैसे वापस करने तो अनस्टेक करके उनको एक प्रो रेटा बेसिस पे 9 फरवरी तक जो भी रिवॉर्ड है वो देके कर, लेकिन ethereum पे तो अनस्टेक कर ही नहीं सकते। शंघाई अपडेट के बाद ethereum से अनस्टेक करके लोगों के पैसे वापस होने हैं, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। सो ऑल एंड ऑल मेरे हिसाब से लोग डीफाई को ज़्यादा सीखेंगे और डीफाई पे ज़्यादा मूव कर सकते हैं, और जो अनस्टेक करके जो पैसा आएगा उसको हो सकता है लोग bitcoin में या स्टेबल कॉइन्स में भी रख सकते हैं। ये मेरे दो सेंट थे। आपको क्या, आपकी क्या सोच है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस तरह की इन डेप्थ वीडियो सुन के आपको कैसा लगता है, क्या आपके व्यूज़ हैं, और ज़रूर you know एक बारी कमेंट करके बताइएगा, लाइक करेगा, और बेल आइकन प्रेस किया कि नहीं? नहीं किया मुझे पता था, कर लो यार, क्योंकि जब ये वीडियो आता है ना तो आपको बेल आइकन से आपकी स्क्रीन पे फ्लैश हो जाता है। और कई बार मेरी वीडियोस ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे ही आते हैं और पर्टिकुलर टॉपिक के को इन डेप्थ कवर करते हैं, राइट। तो इसको ज़रूर कर लो। और मैंने एक वीडियो अभी पीछे बनाया था ethereum के ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा bitcoin एनएफटीज का, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस है। अल्टीमेटली हुआ वही, ethereum पे जिनकी कलेक्शंस है वो bitcoin पे भी सेम कॉपी बनाने लग गए। मतलब सोचो कि अगर आपके पास ethereum पे एक पर्टिकुलर एनएफटी है किसी कलेक्शन की, राइट, सेम कॉपी आपको वो bitcoin पे भी बना रहा है, तो अगर आप ethereum पे उसको ओन करते हो तो आपको ऑटोमेटिकली bitcoin की पे भी ओनरशिप मिल रही है। इसका मतलब पता है क्या है, bitcoin पे पूरी की पूरी एनएफटी मार्केट जो है वो मूव कर सकती है फ्यूचर में। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, वीडियो को ज़रूर देखना, वो बहुत इन्फॉर्मेशन है उसमें, ठीक है। चलो, with this thought, thank you, thank you.